नमस्कार विद्यार्थियों, आज की कक्षा में हम हिंदी व्याकरण का विकारी शब्द सर्वनाम के बारे में अध्ययन करेंगे। विकारी शब्द क्या है और इसके प्रकार के साथ साथ संज्ञा शब्द का अर्थ व प्रकार हम पिछली कक्षा में पढ़ चुके हैं। तो आइए अब सर्वनाम के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। सर्वनाम का अर्थ, सर्वनाम का अर्थ है सभी का नाम। सर्वनाम किसे कहते हैं? संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे मैं, हम, तुम, आप, वे, ये, किसका, कब, क्यों, कैसे इत्यादि। अब जानना यह है कि सर्वनाम शब्दों की आवश्यकता क्यों पड़ी, क्या संज्ञा पदों की कमी रह गई, यानी कौन सी वजह रही कि सर्वनाम शब्दों को हिंदी में स्थान दिया गया। आइए एक उदाहरण के माध्यम से जानने की कोशिश करते हैं। जैसे कि हम यहाँ लिखते हैं कि राम एक अध्यापक है, राम दयालु है, राम का मित्र मोहन है। अब इसको एक साथ बोलने पर राम एक अध्यापक है, राम दयालु है, राम का मित्र मोहन है। अब यहाँ देखते हैं कि राम शब्द की जो आवृत्ति है वो बार बार हो रही है, जिससे वाक्य थोड़ा वाक्य है वो थोड़ा सुनने में नीरस लगने लग जाएगा, या यूँ कहें कि वाक्यों को वाक्य को अप्रभावी बना देता है। तो इस दोहरान से बचने के लिए कोई ऐसा शब्द होना चाहिए जो इन संज्ञा शब्दों के स्थान पर लिख दिया जाए, जो वही अर्थ देने लगे। अर्थात जैसे राम एक अध्यापक है, वह दयालु है। अब यहाँ राम संज्ञा शब्द है, इसके स्थान पर वह लिख देते हैं। राम का मित्र मोहन है, अर्थात उसका मित्र मोहन है। अब देखते हैं कि राम की जगह जो शब्द आए हैं यही सर्वनाम कहलाएंगे। सर्वनाम के छह भेद होते हैं: पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, प्रश्नवाचक, संबंधवाचक, निजवाचक। इन सभी सर्वनाम के भेद को याद करने के लिए यहाँ एक वाक्य दिया गया है, जिस वाक्य को समझकर आसानी से याद किए जा सकते हैं। जब पुरुष निश्चय और अनिश्चय से घिर जाता है तो उसके मन में प्रश्न उठते हैं जिसका संबंध निज से होता है। यानी कि इस वाक्य में दिया गया है कि जब पुरुष किसी निश्चय और अनिश्चय में घिर जाता है तो उसके मन में क्या उठते हैं? प्रश्न उठते हैं, और उसके मन में उठे हुए प्रश्नों का संबंध भी किससे होता है? निज से, यानी उस पुरुष स्वयं से होता है। इसमें पुरुष इसमें सर्वनाम के सभी भेद आए हैं, पुरुषवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, प्रश्नवाचक, संबंधवाचक, निजवाचक। आइए अब पुरुषवाचक सर्वनाम के बारे में जानते हैं। जिन सर्वनाम पदों के स्थान पर पुरुष जाति का बोध होता है उसे पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। यानी कि सबसे पहले तो पुरुष कहते किसे हैं, यानी कि जिसके बारे में बात की जाए वह कहलाता है पुरुष। यहाँ पुरुष का संबंध किसी पुरुष से न होकर पुरुष और स्त्री दोनों से ही है। पुरुष तीन प्रकार के होते हैं। उत्तम पुरुष, कहने वाला, वक्ता या पाठक उत्तम पुरुष होता है। उत्तम पुरुष के वाक्यों में प्रयोग किए जाने वाले सर्वनाम शब्द एक वचन में मैं, मेरा, मुझे, मुझको, मुझसे। ऐसे ही बहुवचन में यदि कोई वाक्य बहुवचन का बनता हो तो वह हम, हमारा, हमें, हमको, हमसे इत्यादि। ऐसे ही दूसरा है मध्यम पुरुष, यानी कि सुनने वाला या श्रोता मध्यम पुरुष होता है। इसके, इससे बनने वाले वाक्य होते हैं उसमें एक वचन में तुम, तुम्हारा, तुझे, तुमको, तुझसे। बहुवचन में आप, आपका, आपसे, आपको। यानी मध्यम पुरुष से जो वाक्य शुरू होते हैं या मध्यम पुरुष में सर्वनाम जो शब्द आते हैं तो उसमें इस शब्द से, इन शब्दों से वाक्य बनाए जाते हैं। अन्य पुरुष, जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग वक्ता के द्वारा श्रोता के सामने किसी अन्य व्यक्ति के लिए किया जाता है, यानी कि सर्वनाम पुरुष जो अन्य पुरुष है उसके अंतर्गत प्रथम पुरुष और मध्य पुरुष के बीच में बात आपस में न होकर के दोनों किसी तीसरे की बात करते हैं जिसमें अन्य पुरुष आता है। इसके अंतर्गत उदाहरण जैसे यह, ये, वे, इनका, इसे, उसे, वह, इन्होंने, उन्होंने आदि। आप सर्वनाम का प्रयोग तीन स्थानों पर किया जाता है। साधारणतः आप शब्द का प्रयोग मध्यम पुरुष में किया जाता है, लेकिन यदि हम वाक्यों को ध्यान से देखें तो केवल मध्य पुरुष में न होकर के अन्य पुरुष और निजवाचक सर्वनाम में भी आप शब्द का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ ध्यान रखने योग्य बात यह है कि आप शब्द को पहचान कर वाक्य की पहचान करना कि ये किस वाक्य, ये है कौन से पुरुष के अंतर्गत आया हुआ है। जैसे मध्यम पुरुष, मध्यम पुरुष में साधारण वाक्य जैसे आप घर जाइए। यानी कि यहाँ पर प्रथम पुरुष से मध्यम पुरुष से सीधी भाषा में साधारणतः बात कर रहा है कि आप घर जाइए, यहाँ पर मध्यम पुरुष का प्रयोग हुआ है। लेकिन कई बार आप शब्द का प्रयोग अन्य पुरुष में भी होता है। कैसे? जैसे अशोक गहलोत मितव्ययी शासक कहलाते हैं। मितव्ययी शासक कहलाते हैं। आप जोधपुर के रहने वाले हैं। आप जोधपुर के रहने वाले हैं। अब देखते हैं कि इस वाक्य में भी आप शब्द का प्रयोग हुआ है, लेकिन क्या ये आप मध्यम पुरुष के लिए है? क्या आप जिससे बात कर रहे हैं वो आपके सामने है? नहीं, क्योंकि यहाँ हम किसी अन्य पुरुष की बात कर रहे हैं कि अशोक गहलोत मितव्ययी शासक कहलाते हैं, वो अपने सामने नहीं है। हम मध्यम पुरुष से बात कर रहे हैं लेकिन अन्य पुरुष के बारे में बता रहे हैं। आप जोधपुर के रहने वाले हैं, ये आप जो शब्द है ये उनके लिए यानी अशोक गहलोत के लिए ही आया है। यह एक सम्मान सूचक यानी उसको सम्मान देने सम्मान देने के लिए इस शब्द का प्रयोग किया गया है। ऐसे ही निजवाचक सर्वनाम, कई बार निजवाचक सर्वनाम में भी आप शब्द का प्रयोग होता है, लेकिन वो मध्यम पुरुष का यानी आप यानी अन्य के दूसरे के सामने वाले के लिए ना होकर के किसके लिए होता है? खुद के लिए यानी स्वयं के लिए। जैसे मैं अपने आप चला जाऊंगा, मैं अपने आप चला जाऊंगा। यहाँ जाने वाला कौन है? कह कौन रहा है? प्रथम पुरुष से मध्यम पुरुष कह रहा है, लेकिन यह बात मध्यम पुरुष अपने लिए कह रहा है कि मैं अपने आप चला जाऊंगा, यानी कि स्वयं के लिए कह रहा है। तो यहाँ जो आप शब्द है वो किसके लिए आया है? स्वयं के लिए। ऐसे ही यहाँ पर एक नीचे वाक्य दे वाक्य लिख करके हम पहचान करते हैं कि यह किसके लिए आया है। अब आप देखिए इस वाक्य को और पहचान कर बताइए, मैंने तुम्हें उसे बुलाने को कहा था। इस वाक्य में कौन कौन से पुरुष सर्वनाम हैं?
देखिए, यहाँ मैंने मैंने शब्द है वो किसके लिए है, उसके बाद में तुम्हें और उसे। तो हम देखते हैं मैंने जो है वो उत्तम पुरुष के लिए, उत्तम पुरुष। तुम्हें है वो मध्यम पुरुष और उसे यानी कि अन्य पुरुष। अब दूसरा सर्वनाम का जो भेद है वह है निश्चयवाचक सर्वनाम, यानी कि किसी व्यक्ति या वस्तु की निश्चितता बताने वाले शब्द हैं वो क्या कहलाएँगे? निश्चयवाचक सर्वनाम। इस, इसे हम संकेतवाचक सर्वनाम भी कह सकते हैं या कह देते हैं। क्यों? क्योंकि जब किसी चीज़ की निश्चितता बताई जाती है तो कई बार हाथ से इशारा यानी संकेत करके भी कह देते हैं, तो इसको संकेतवाचक नाम भी दिया गया है। जैसे यह मेरी पेंसिल है, ये मेरी पेंसिलें हैं, वह मेरी पुस्तक है, वह मेरी पुस्तकें हैं। अब इसमें ध्यान देने की बात यह है कि यह, ये, वह, वे के तुरंत बाद संज्ञा शब्दों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। आप देख रहे हैं कि यह, ये, वह, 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 वे के बाद मैंने भी संज्ञा शब्दों का प्रयोग नहीं किया है, क्योंकि अगर इसके तुरंत बाद संज्ञा शब्दों का प्रयोग किया जाएगा तो ये सर्वनाम शब्द उन संज्ञा शब्दों की विशेषता बताने के कारण सार्वनामिक विशेषण बन जाएँगे। तो इस बात को जरूर ध्यान रखिए कि जब निश्चयवाचक सर्वनाम के उदाहरण लिखें तब संज्ञा के शब्द सब संज्ञा के तुरंत बाद किसी संज्ञा शब्द का प्रयोग ना करें, नहीं तो कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि सर्वनाम शब्द उन संज्ञा शब्दों की विशेषता बताने लगते हैं जिनके कारण ये सर्वनाम होते हुए भी विशेषण का कार्य करने लगते हैं और वे विशेषण बन जाते हैं। आज की कक्षा में इतना ही। सर्वनाम के बाकी चार भेद अगली कक्षा में पढ़ेंगे। धन्यवाद।